Hello friends, Competition Community के CG S I prelims programme में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं Hemant Pradhan. आइए फ्रेंड्स, आज हम देखते हैं जनरल science के अंतर्गत केमिस्ट्री के तीसरे महत्वपूर्ण लेक्चर्स को, जिसमें कि हम केमिस्ट्री के कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्न आप सभी के लिए लेकर आए हैं जो केमिस्ट्री के अलग-अलग एरिया से लिए गए हैं और वो आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन देखिए, संशोधित स्पिरिट होती है, रेक्टिफाइड स्पिरिट क्या होती है? Options are at hundred percent ethyl alcohol, नहीं, इसे तो हम क्या कहते हैं एब्सोल्यूट अल्कोहल कहा जाता है, प्योर शुद्ध अल्कोहल कहा जाता है। टिंचर आयोडीन, ये तो एंटीसेप्टिक के तौर पे यूज होता है, तो पहला दूसरा गलत। तीसरा हम देखते हैं कि 95% alcohol, yes it is the right answer. याद रखिएगा एथिल अल्कोहल 95% प्लस 5% क्या हम उसमें वाटर मिला देते हैं तो वो बनता है, क्या बनता है, संशोधित स्पिरिट या रेक्टिफाइड स्पिरिट। ठीक है, ये बात याद रखिएगा। तो C is the right answer. D कुछ में भी कुछ खास बात है, देखिए मैथिलेटेड स्पिरिट, मैथिलेटेड स्पिरिट क्या होती है, जैसे कि हम देखते हैं कि अल्कोहल मुख्यतः जो हम कहें तो एथिल अल्कोहल और मैथिल अल्कोहल दो चीज़ें अक्सर हम जा-, सामान्यतः ज़्यादा पढ़ते हैं। तो एथिल अल्कोहल को यूज़ किया जाता है ड्रिंकिंग के तौर पे और इसे इंडस्ट्री में भी यूज़ किया जाता है। अब होता यह है कि इंडस्ट्री में भारी भरकम मात्रा में क्या एथिल अल्कोहल सप्लाई किया जाता है, तो उसका मिसयूज़ रोकने के लिए उसमें कुछ परसेंट जो है हम कुछ एक्स्ट्रा चीज़ मिला देते हैं। वो एक्स्ट्रा चीज़ क्या है, है ना, वो एक्स्ट्रा चीज़ है कि उसमें हम मिला देते हैं मैथिल अल्कोहल, और मैथिल अल्कोहल क्या होता है, टॉक्सिक होता है। दूसरा इसमें पिरिडीन मिला देते हैं, ठीक है, और या फिर मतलब ऑप्शनल है, या तो मैथिल अल्कोहल मिला दो, या तो पेरिडीन मिला दो, या तो एसीटोन मिला दो। ये तीनों को मिलाने के बाद क्या होता है, जो उद्योगों में यूज किए जाने वाला एथिल अल्कोहल है अब वो पीने योग्य नहीं रह जाता, अब उसका मिसयूज रुक जाता है। इसे कहते हैं मैथिलेटेड स्पिरिट। ठीक है, तो मैथिलेटेड स्पिरिट याद रखिएगा, ड्रिंकिंग के तौर पे एथिल अल्कोहल को पिया जाता है और उद्योगों में ज़्यादा जो है एथिल अल्कोहल का भी यूज़ किया जाता है बहुत सारी चीज़ों को बनाने में। अब उसके मिसयूज़ को रोकने के लिए हम कुछ एक्सटर्नल जो बाहर, बाहर से कुछ चीज़ें मिला देते हैं, या तो मैथिल अल्कोहल या तो पिरिडीन या तो एसीटोन मिला देते हैं, तो उसके बाद वो पीने योग्य नहीं रह जाता और उसका मिसयूज़ रुक जाता है। ठीक है, तो आई थिंक ये चारों बातें क्लियर हो गई। चलो अब देखते हैं question number two. Question number two है, अम्लीय वर्षा में निम्नलिखित में से क्या अधिकतम मात्रा में रहता है? Which of the following remains in maximum amount in acid rain. जब हम एसिड रेन की बात करते हैं तो सबसे पहले याद रखिएगा ये कंटेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है।
तो क्या बनता है देखते हैं, एच एन ओ थ्री बनता है कि नहीं? यस बनता है, ठीक है। एच सी एल बनता है कि नहीं? नहीं बनता। H two S O four ये भी बनता है, H two C O three ये भी बनता है। इसे कहते हैं नाइट्रिक अम्ल, इसे कहते हैं सल्फ्यूरिक अम्ल और इसे कहते हैं कार्बोनिक अम्ल। ये तीनों बनता है, लेकिन आपको एग्जाम में ये इसमें पूछा है मैक्सिमम क्या बनता है। चलिए उसे बनाने का प्रयास करते हैं। तो पहले इसका आंसर मैं बता देता हूँ। इसका आंसर क्या है, सबसे ज़्यादा जो बनता है वो H two S O four बनता है। इसे किंग ऑफ केमिकल्स भी कहा जाता है, रसायनों का राजा भी कहा जाता है। जिसमें कि आपको याद रखना होगा कि H two S O four, H two S O four का परसेंटेज लगभग सत्तर प्रतिशत रहता है और बचे हुए तीस प्रतिशत क्या होता है, एच एन ओ थ्री होता है। ये क्या है, तीस प्रतिशत। अभी कार्बोनिक अम्ल बहुत सूक्ष्म मात्रा में रहता है और उतना पावरफुल एसिड भी नहीं है, उतना जो है मजबूत क्या जो है अच्छा स्ट्रॉन्ग केमिकल यानी एसिड है भी नहीं, वो कमज़ोर प्रकार का अम्ल है, ठीक है। तो ये इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, हो जाएगा सी। अब यहाँ पे बात समझिए ये कैसे बनता है, थोड़ा ये कि इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले आपको याद रखना एसिड रेन का पीएच होता है 5.6, इसका पीएच मान, ठीक है। तो ये एक प्रकार का एक कहना चाहिए पावरफुल एसिड ही है कह सकते हैं। स्किन पे पड़ती है तो जला देती है, ठीक। अच्छा, कैसे बनता है, तो एटमॉस्फेयर में क्या मौजूद है, वाटर वेपर या जलवाष्प मौजूद है। तो जलवाष्प के साथ अगर सल्फर डाइऑक्साइड, ये कहाँ से आ गया, ये क्या है, प्रदूषक के तौर पे, पॉल्यूटेंट के तौर पे रहता है एटमॉस्फेयर में, है ना। तो ये दोनों मिलके क्या बनाएगा, H two S O four बना देगा, सल्फ्यूरिक अम्ल बना देगा। इसका प्रतिशत कितना मैंने बताया था, सत्तर प्रतिशत हो गया। वैसे ही एटमॉस्फेयर के जो वाटर वेपर या जलवाष्प, वायुमंडलीय हम कहते हैं नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, ये भी एक प्रकार का प्रदूषक है जो फैक्ट्री वगैरह से ये दोनों निकलता है। इसके बाद ये बना देता है नाइट्रिक अम्ल, एच एन ओ थ्री बना देता है, और इसका परसेंटेज कितना होता है, थर्टी परसेंट होता है, ठीक। आपको याद रखना होगा। तो ये दो चीज़ें बनती है। अब ये क्या होता है, एटमॉस्फेयर का जल वाष्प है ना, ये तीसरा कंडीशन है कि वायुमंडल के carbon dioxide zero point zero three percent तो नेचुरली अवेलेबल है carbon dioxide, तो ये इसके साथ मिलके H two C O three यानी कि कार्बनिक अम्ल बना देता है, सूक्ष्म मात्रा में रहता है, एक परसेंट से भी कम, ठीक। तो ये होता है आपके वो तीनों अम्ल। तो एग्जाम में पूछा जाता है तो क्या पूछा जाता है कि एसिड रेन का पीएच कितना होता है, इसमें पूछा है एसिड रेन में सबसे ज़्यादा क्या होता है, तो H two S O four होता है, है ना। उसके बाद पूछा जाएगा कौन कौन से अम्ल होते हैं, तो तीनों चीज़ें याद रखना है, H N O three, H two S O four, H two C O three, ठीक है, याद रखिएगा। H two C O three generally हम नहीं पढ़ते किताबों में क्योंकि ये कमज़ोर अम्ल भी है और उतना ज़्यादा परसेंटेज भी नहीं होता, लेकिन अगर ऑप्शन में दिया रहे तो आपको लेना होगा आंसर, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिएगा। एक बात और, अगर आपको केमिस्ट्री जब हम पढ़ रहे हैं तो एक छोटी सी बात ये भी समझिएगा, सबसे पावरफुल एसिड कौन सा है अगर आपको पूछा जाए तो सबसे पावरफुल एसिड होता है एच सी एल, दूसरा पावरफुल एसिड होता है एच एन ओ थ्री और तीसरा पावरफुल एसिड होता है वो है एच टू एस ओ फोर।
ठीक है, तो यहाँ पे याद रखना H two S O four सबसे पावरफुल नहीं है, उसे किंग ऑफ केमिकल जरूर कहा जाता है, रसायनों का राजा जरूर कहा जाता है। तो रसायनों का राजा अगर H two S O four है तो रसायनों की रानी कौन है? बेंजीन। ठीक है, बेंजीन को क्वीन ऑफ केमिकल्स कहा जाता है। ठीक, ये पॉइंट क्लियर हो गया सभी को। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दैट इज, इनमें से किसे मार्श गैस कहा जाता है? Which of the following is called a marsh gas. Marsh gas जो आसानी से अवेलेबल होती है सी एच फोर मीथेन को कहा जाता है। तो option C is the right answer, marsh gas कहा जाता है। बस ये पॉइंट आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, टेफ्लॉन का क्या नाम है? टेफ्लॉन, टेफ्लॉन का क्या नाम है? अगर इसमें ऑप्शन दिया है कि polytetrafluoroethylene, polyvinyl chloride, polyvinyl fluoride, dichloro difluoroethane, तो याद रखना इसका आंसर क्या है, ये है आपका वन पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन। ठीक है, इसे कहा जाता है पी टी एफ ई। आप सोच रहे हैं इतना डिफिकल्ट टाइप का क्वेश्चन क्यों इसमें डाला गया है, तो ये टेफ्लॉन बहुत सामान्य तरीके से यूज़ किया जाता है आमजन के द्वारा। आप इवन ये भी जो भी आप कार या बाइक चला के आए होंगे उसमें देखना उसका जो नया जो कार या नई बाइक जो होती है उसमें बहुत शाइनी नेचर होता है, बहुत चमकदार सतह होती है। तो चमकदार सतह किसके कारण होती है? टेफ्लॉन की कोटिंग के कारण होती है। आप सर्विसिंग भी कभी कराने जाएंगे तो आपको पूछा जाएगा कि अगर आपका गाड़ी अगर अच्छी कंडीशन में है, नया है, तो उसमें चमक बनाए रखने के लिए वो, वो पूछा जाएगा कि टेफ्लॉन की कोटिंग कर दें यानी। तो यहाँ पे टेफ्लॉन का मतलब है पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन। तो ये सामान्यतः यूज़ किया जाता है, दैनिक जीवन में यूज़ किए जाने वाली चीज़ों का अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, इसलिए हमने इसे शामिल किया, P T F E polytetrafluoroethylene. Clear हो गया? तो आपका A is the right answer. Move करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सूची को सुमेलित करिए, मैच द बोथ लिस्ट, जिसमें कि यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है लैक्टिक एसिड। तो लैक्टिक एसिड को यहाँ पे देखते क्या है, ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है लैक्टिक एसिड। ए को हम करते हैं, लैक्टिक वर्ड आ रहा है तो ये लैक्टिक चीजें हैं। ए का फोर, ए का फोर है क्या? यस, दो चीजों में दिख रहा है यहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे दो चीजों में दिख रहा है, मैं इस प्रकार कर देता हूँ ताकि आपको दिखे, विजिबल हो। ठीक है, तो ये आपका दिख रहा है ए और बी तो गलत हो गया, ए का फोर दिख गया आपको। उसके बाद देखते क्या है, सेकेंड नंबर में देखते हैं टार्टेरिक एसिड। तो टार्टेरिक का मैंने ट्रिक भी कहा था, हम छत्तीसगढ़ी में कहते हैं खट्टा लगना को टर लगना। ठीक है, टर लगना कहते हैं ना, तो अमली टर लागथे बोलते हैं हम। तो अमली या इमली को सीधा संबंध है किसके साथ? आपका टार्टेरिक अम्ल के साथ। ठीक है, तो अमली खट्टा लगता है, अमली का टेस्ट खट्टा होता है, अमली टर लागथे, इसे याद रख लेना।
आपका क्या है, टार्टेरिक एसिड। ऑक्जेलिक अम्ल है ना, तो यहाँ पे क्या है, बी का वन मैच कर रहा है क्या, बी का वन, बी का वन, यस, ये आपका डी इसका राइट आंसर होना चाहिए। लेट आई चेक क्लियरली, ठीक। अब आपके पास आ गया ऑक्जेलिक अम्ल। ऑक्जेलिक अम्ल जो है टमाटर में होता है। ऑक्जेलिक अम्ल क्या होता है, टमाटर में होता है। सी का थ्री, सी का थ्री अगेन मैच है। और सिट्रिक एसिड जो है वो ये है आपके नींबू कुल के सभी फैमिली में, ऑरेंज हो है ना, आपके नींबू हो, लेमन हो, वो सब में क्या होता है, सिट्रिक एसिड होता है, ठीक है। तो यहाँ पे डी का टू, डी का टू, तो D is the right answer. Clear हो गया? आप ये चीज याद रखना, एग्जाम में पूछा जाता है। क्लियर हो गया? चलिए अब मिल चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। रासायनिक दृष्टिकोण से सिंदूर क्या है? <coughs> तो यहाँ पे रासायनिक दृष्टि से सिंदूर या वर्मिलियन जिसे हम कहते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट है क्या? नहीं। पोटेशियम नाइट्रेट नहीं। पोटेशियम सल्फाइड, सल्फाइड तो है लेकिन पोटेशियम का नहीं है। मरकरी, मरकरी का फॉर्मूला होता है एच जी, एच जी एस, ठीक है, ये होता है मरकरी सल्फाइड, ये होता है वर्मिलियन, ठीक है। इसका क्या है, एक प्रकार का क्रिस्टल टाइप का स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। तो mercury sulphide D is the right answer. Next question चलते हैं, कोयले के किस रूप में अधिकतम प्रतिशत कार्बन पाया जाता है? एंथ्रासाइट, बिटुमिनस, पीट और लिग्नाइट, ठीक है। ये ईंधन या फ्यूल से आपका लिया हुआ क्वेश्चन है। सबसे पहले पिछली क्लास में मैंने आपको बताया था कि सबसे अच्छा कार्बन, सबसे अच्छा क्या है कोयला का प्रकार मैंने कहा था, तो एंथ्रासाइट का ए, बिटुमिनस का बी, ठीक है, उसके बाद लिग्नाइट का एल लेंगे और पीट का पी लेंगे, ठीक है। अल्फाबेटिकली ए से लेके जेड तक अगर आप जाएँगे तो जो पहले आएगा वो उतना अच्छा कोयला, जो बाद में आएगा उतना घटिया प्रकार का कोयला, ठीक है। तो anthracite is the best type of coal और यहाँ पे पीट जो है सबसे वर्स्ट या घटिया टाइप का कोल। अब यहाँ पे पूछा है कार्बन का प्रतिशत, जिसमें कार्बन का प्रतिशत ज़्यादा होगा वो उतना अच्छा कोयला कहा जाएगा। तो एंथ्रेसाइट में 85% से भी ज़्यादा जो है कार्बन प्रतिशत होता है, तो आंसर क्या हो जाएगा, A is the right answer. Clear हो गया। अब बात करते हैं कि अगर 70 से लेकर 85% के बीच में हो तो ये क्या आता है, बिटुमिनस आता है। उसके बाद देखते हैं हमारे पास पैंसठ से, सॉरी हाँ, पैंसठ से 70% तक हो तो ये क्या होता है, लिग्नाइट होता है। और हम देखते हैं 50% से लेकर लगभग 60-65% तक हो तो पीट होता है। कुछ किताबों में अलग-अलग परसेंटेज का सोर्स दिया होगा तो आपको घबराना नहीं है, मोटा-मोटा ये रेंज है। सबसे बेस्ट आप याद रखिएगा 85% से ज़्यादा carbon percentage that is anthracite, और अराउंड 50 या इवन बिलो 50 भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो वो होता है पीट टाइप का कोयला, ठीक है। तो ये बात आप याद रखिएगा। तो A is the right answer. Now move to the next question.
दैट इज पिच ब्लेंड संबंधित है। पिच ब्लेंड क्या है? एक अयस्क है। किसका अयस्क है? देखते क्या है, रेडियम का अयस्क है क्या? नहीं, ये तो आर्टिफिशियल है। उसके बाद यूरेनियम, यूरेनियम का अयस्क का नाम है पिच ब्लेंड, ठीक है। तो याद रखिएगा ये सब के सब क्या है, रेडियो एक्टिव तत्व है। रेडियो एक्टिव तत्व क्या होते हैं, बहुत ही इनका नाभिक या न्यूक्लियस अस्थायी प्रकार का होता है और अल्फा बीटा गामा टाइप के रेडिएशन निकाल रहे होते हैं ताकि वो अपने स्थायित्व को प्राप्त कर सकें। तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन जो पूछा है पिच ब्लेंड, वो अयस्क होता है। अयस्क किसका होता है? यूरेनियम का होता है। तो B is the right answer. अयस्क और खनिज में कुछ अंतर भी होता है, है ना। अयस्क में क्या होता है, जैसे एक, एक पत्थर का टुकड़ा उठाए आप, मान लो बैलाडीला तरफ गए आप, वहां पत्थर उठा के देखिए बहुत हैवी लगा, वो हैवी लगा क्योंकि वहां पे आयरन का ओर है, वो आयरन का अयस्क है। तो ऐसा टुकड़ा मैं फिलहाल कहूँगा, ऐसा टुकड़ा जिसमें कि, आ, लाइक ऐसा खनिज का टुकड़ा जिसमें कि उसमें तत्वों की संख्या, तत्वों का प्रतिशत मात्रा या उसकी सांद्रता बहुत ज़्यादा होती है और इजी टू एक्सट्रैक्ट, यानी कि आसानी से उसको निष्-, निष्कासित कर सकते हैं, वो कहलाता है अयस्क, ठीक है। लेकिन सभी खनिज अयस्क नहीं होते, याद रखिएगा। कुछ खनिज ऐसे हैं जिसमें आसानी से एक्सट्रैक्ट नहीं कर सकते तत्व को, जैसे कि आयरन और हमने देखा, आयरन वहां पे क्या है, लोहा का अयस्क है। आपको मान लो मैग्नेटाइट या हेमेटाइट मिल गया, तो आपको देखना है कि वो दोनों में प-, का आयरन का प-, परसेंटेज ज़्यादा है और इजी से एक्सट्रैक्ट भी किया जा सकता है, निष्कासित भी किया जा सकता है, वो अयस्क है। तो सभी खनिज अयस्क नहीं होते, लेकिन सभी अयस्क खनिज होते हैं, याद रखना, ठीक है। अयस्क मतलब वहां पे संबंधित तत्व की प्रतिशत मात्रा ज्यादा होगी और आसानी से हम निष्कर्षित कर सकते हैं, उसे कहते हैं अयस्क। और यदि आसानी से निष्कर्षित नहीं कर सकते और परसेंटेज ऑफ एलिमेंट यानी तत्व की प्रतिशत मात्रा कम होती है तो उसे हम सामान्य खनिज कह देंगे। क्लियर हो गया? तो ये इसका आंसर हो गया, आपको क्लियर हो गया। अब आतिशबाजी में हरा रंग किस, किसके क्लोराइड लवण के कारण दिखाई देता है, है ना, सोडियम, है ना, सोडियम क्लोराइड नहीं होगा भाई, सोडियम क्लोराइड तो नमक होता है। Barium chloride, barium chloride is the right answer, ठीक है। कैल्शियम क्लोराइड ये भी नहीं है, स्ट्रॉन्शियम, आ, जो है क्लोराइड ये भी नहीं है, तो बी इज द आंसर. यहाँ पे बेरियम क्लोराइड के कारण जो ग्रीन कलर दिखता है, पटाखे वगैरह जलाते हैं, उसके कारण होता है, ठीक है। चलिए next question, that is monazite बालू में निम्न में से कौन सा तत्व या खनिज पाया जाता है? That is options are potassium, uranium, thorium और सोडियम। क्या होना चाहिए? देखिए आपको यहाँ पे मोनाजाइट का बालू, तो मोनाजाइट का बालू तो ऐसा सोडियम है तो आसानी से तो समुद्र किनारे मिल जाएगा, तो पहला तो गलत, ठीक।
उसके बाद देखते हैं यूरेनियम रेडियो एक्टिव तत्व है, थोरियम भी रेडियो एक्टिव तत्व है। हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा यूरेनियम का तो पिच ब्लेंड उसका अयस्क होता है, पोटेशियम का नहीं है, थोरियम इसका आंसर है। मोनाजाइट का बालू अगर हो तो जैसे भारत के तटीय क्षेत्र में, केरल, तमिलनाडु क्षेत्र में, इवन झारखंड में यहाँ पे थोरियम के बहुत भंडार मिलते हैं और यहाँ पे देख रहे हैं कि मोनाजाइट का बालू वहाँ पे मिलता है, ठीक है। इसी को ध्यान में रखते हुए तो डॉक्टर भाभा ने भारत में त्रिस्तरीय परमाणु विकास कार्यक्रम का जो है उन्होंने स्टार्टिंग किया था। भले हम थोरियम पर आधारित हमारे न्यूक्लियर रिएक्टर अभी हम बनाने वाली स्थिति में हैं, लेकिन डॉक्टर भाभा होते, है ना, असमय उनकी मृत्यु नहीं हुई होती तो हो सकता है हम थोरियम की technology बहुत पहले मिल चुका होता। ये बात ध्यान रखना, भारत को न्यूक्लियर बम भी बहुत पहले मिल चुका होता, ऐसा माना जाता है, ठीक। खैर, तो यहाँ पे मोनाजाइट वाला आंसर क्या हो जाएगा, C is the right answer. Next देखते हैं, जर्मन सिल्वर में कौन सा तत्व नहीं होता, ठीक है। जर्मन सिल्वर में कौन सा तत्व नहीं होता, कॉपर, निकल, सिल्वर और जिंक। वेरी कंफ्यूजिंग। तो इस प्रकार कंफ्यूजन को सॉल्व करने का मैं तरीका आपको बताया था, याद आ रहा होगा जिन्होंने पहली क्लास मेरी कर रखी है, है ना, इसके पहले तो मैंने आपको तरीका क्या बताया था, आपको चार प्रकार की चीज़ें बहुत आसानी से मैं लर्न कराता हूँ। चलिए थोड़ा सा पेशेंस रखिए, समझिएगा। देखिए आपके पास आता है, एक होता है आ, क्या कहना चाहिए, कॉपर, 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 ठीक है। तो कॉपर प्लस जिंक और कॉपर प्लस टिन, जब दो चीजें मिलती हैं तो कॉपर प्लस जिंक मिलके क्या बनाएगा, ये बनाएगा ब्रास बनाएगा, ठीक है। ब्रास क्या है, और कॉपर प्लस टिन मिलके क्या बनाएगा, ब्रॉन्ज बनाएगा। तो ब्रॉन्ज क्या है, ठीक है, gold medal, silver medal, bronze medal पढ़ते हैं आप, ठीक है। तो ब्रॉन्ज मेडल क्या है, कांस्य पदक है। तो ब्रॉन्ज से याद रखना ये क्या है, कांसा है, ठीक। ब्रास से संबंध रख लेना, ये पीतल है। तो पीतल किससे बनता है, कॉपर प्लस जिंक से बनता है। और ब्रॉन्ज किससे बनता है, कॉपर प्लस टिन से बनता है। दोनों में कॉपर है। अरे भाई आप तो पूछ रहे हैं जर्मन सिल्वर, तो ये सब क्यों बता रहे हैं, थोड़ा इसका इसके साथ रिलेशन है, देखिएगा। अब आप जोड़ दीजिए तीनों को, दोनों को जोड़ दीजिए, तो कॉपर का कॉपर कॉमन में लिख दिया, जिंक का जिंक कॉमन लिख, जिंक को लिख दिया, उसके बाद टिन को लिख दिया। Copper plus zinc plus tin हमने देख लिया इस प्रकार। तो ये क्या हो गया आपका, ये हो गया गन मेटल हो गया, ये हो गया गन मेटल, क्लियर हो गया। अब यदि हम इस टिन को, इस टिन को रिप्लेस कर देते हैं किसके साथ, copper plus zinc plus nickel के साथ, तो आपको ये बन जाता है जर्मन सिल्वर। अब इसे याद कैसे रखें, जर्मन सिल्वर को, तो आपको तरीका मैंने बताया था कि हमने कॉपर प्लस जिंक तो लिखा और टिन को रिप्लेस कर दिया नी से, तो जर्मनी, जर्मनी से नी याद रख लेना, तो जर्मन सिल्वर। कॉपर जिंक तो कॉमन है, इसको हमने इस प्रकार सिस्टमेटिक चार चीजों को हमको एक साथ याद रखना है तो ठीक है। तो कैसे मैंने बताया, तो कॉपर प्लस जिंक लिखेंगे, नी रिप्लेस कर देंगे, है ना, एस एन को रिप्लेस कर देंगे नी से, तो जर्मनी, जर्मन सिल्वर। तो इस प्रकार आप चेक करिए आंसर, कॉपर है कि नहीं है, निकल है कि नहीं है, उसके बाद जिंक है कि नहीं, ये भी है। तो copper zinc nickel, copper, copper zinc और निकल, ठीक है, ये आ गया। तो कौन सा तत्व नहीं होता, तो सिल्वर नहीं होता, बात खत्म। आई थिंक ये बात सभी को समझ में आ गई, ठीक है। तो इस प्रकार क्या हो जाएगा आपका, आ, ये हो जाएगा आपका आंसर क्या हो जाएगा, C is the right answer, क्योंकि नहीं है पूछा है। क्लियर हो गया आप सभी को। तो इस प्रकार इसका आंसर हो जाएगा that is C. Move to the next question. Next question देखते हैं, हमारे पास आता है कि सीएनजी का मुख्य अवयव है कंप्रेस नेचुरल गैस। मैंने पिछली क्लास में बताया था नेचुरल गैस में क्या, कौन सी गैस होती है, नेचुरल गैस में सबसे ज्यादा क्या होती है, मीथेन होती है। तो कंप्रेस वर्ड जोड़ दिए चुपचाप, संपीड़ित, ठीक है। तो कंप्रेस नेचुरल गैस में भी क्या हो जाएगा, मीथेन ही होगा। आंसर क्या है, ए, ठीक है। चलिए ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन, इनमें से कौन सा लौह अयस्क है? तो लौह अयस्क मैंने बताया था यहाँ पे सबसे बेस्ट प्रकार का लोहा क्या है आपका, मैग्नेटाइट है। तो मैग्नेटाइट तो है, बाकी क्या है देखिए, बॉक्साइट तो एल्यूमिनियम का है, लिग्नाइट नहीं है, और यहाँ पे देखते हैं आपका नाइट्राइट, ठीक है। तो क्या है, इस प्रकार देख रहे हैं कि मैग्नेटाइट क्या है, सबसे बेस्ट प्रकार का क्या है आपका, अ, लौह अयस्क भी है, और ऊपर से क्या है यहाँ पे और ही पूछा है डायरेक्टली, ठीक है। तो इस प्रकार B is the right answer, ठीक है। इसे भी याद करने का तरीका मैंने बताया था, सबसे इसमें याद रख लेना मैग्नेटाइट को सबसे पहले याद रख लेना, magnetite is the best type of iron ore, और बाकी को आप क्या करना, लिख देना अल्फाबेटिकली। अल्फाबेट में जो पहले आएगा वो सबसे सेकंड बेस्ट टाइप का क्या हो जाएगा आपका लौह अयस्क होगा, क्योंकि सबसे बेस्ट तो मैग्नेटाइट है, तो जो बच गया है उसको अल्फाबेटिकली लिख लेना। सबसे लास्ट वाला आएगा तो सबसे वर्स्ट टाइप का क्या है आपका आयरन ओर, और सबसे ऊपर जो आएगा वो सेकंड बेस्ट टाइप का आयरन ओर। क्लियर हो गया आप सभी को? इस प्रकार चीजें याद रखा रख, रखिए आप, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। माणिक्य या नीलम किसके ऑक्साइड है? कॉपर, टीन, आयरन और एल्यूमिनियम, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखिएगा कॉपर नहीं है, टिन भी नहीं है, आयरन भी नहीं है, एल्यूमिनियम की ऑक्साइड के क्रिस्टल होते हैं। एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम ऑक्साइड के क्रिस्टल होते हैं, कौन होते हैं आपके माणिक्य और नीलम, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा।
जो बेसिकली कहाँ यूज़ किए जाते हैं, जितने भी कॉस्म, जो है आपके हीरे जवाहरात के तौर पे, लाइक आभूषण के तौर पे इसे यूज़ किया जाता है, कई बार इसे पहनते भी हैं, ठीक है। आ, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोती की रासायनिक संरचना, the chemical composition of pearl. तो मोतियों की खेती भी की जाती है, आपको पता होगा, ठीक है। तो यहाँ पे, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि calcium carbonate, magnesium carbonate, calcium chloride और कैल्शियम सल्फेट। तो इस टाइप के ऑप्शंस में देखना तो याद रखना कि कैल्शियम का जो कार्बोनेट होता है, कैल्शियम कार्बोनेट, चूना का पत्थर भी तो कैल्शियम कार्बोनेट है। अब वो क्या है, उसमें वो भी घुलनशील होता है लेकिन पूर्णतः नहीं घुलता, तो इसकी घुलनशीलता थोड़ी और क्या होती है, कम होती है या नहीं के बराबर होती है। तो मोती भी वास्तव में क्या है, कैल्शियम कार्बोनेट ही है, सी ए सी ओ थ्री है। तो A is the right answer. Move to the next question. Next question देखिए यहाँ पे, प्याज और लहसुन में गंध किस तत्व की उपस्थिति के कारण होती है? तो ये उपस्थिति होती है लिथियम के कारण नो, सोडियम के कारण no, potassium is the right answer, chlorine again wrong answer, ठीक है। तो पोटेशियम इसका सही उत्तर है, प्याज लहसुन में गंध इसी के कारण होती है, ठीक। कौन सी धातु ट्रांजिस्टरों का महत्वपूर्ण अंग है? महत्वपूर्ण अंग है osmium wrong, germanium is the right answer, है ना, रेडियम रॉन्ग आंसर, लेड भी रॉन्ग आंसर। तो जर्मेनियम याद, याद रखिएगा। ट्रांजिस्टर का के बारे में हु डिस्कवर्ड ट्रांजिस्टर, ट्रांजिस्टर जो है आपको पता होगा ये भी आ, एक इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर में क्रांति लाने के लिए बहुत बड़ा रिस्पॉन्सिबल फैक्टर था। तो बैरेडिन, बॉर्डिन एंड सॉकले, तीन नाम याद रखिएगा। ट्रांजिस्टर की खोज की थी, उनको नोबेल प्राइज भी मिला था, कोई छोटी मोटी इन्वेंशन नहीं थी, बहुत बड़ी इन्वेंशन थी। तो ट्रांजिस्टर बैरिन, बैरेडिन, बॉर्डिन एंड सॉकले, ठीक, ये बात ध्यान रखिएगा। इसका उत्तर क्या है, germanium. Move to the next question. वायुयान निर्माण में कौन सी धातु प्रयुक्त की जाती है? Chromium no. टाइटेनियम को रणनीतिक धातु कहा जाता है। It is also called a strategic metal, that's why we called it it is use for the that is making of aircraft. तो मैन्युफैक्चरिंग ऑफ एयरक्राफ्ट के लिए है ना आपके यूज किया जाता है वो टाइटेनियम को, इसलिए टाइटेनियम को रणनीतिक धातु कहा जाता है। तो B is the right answer. चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है गैलेना का रासायनिक नाम क्या है? गैलेना का रासायनिक नाम क्या है? यहाँ the chemical name of galena याद रखना पी बी एस उसका फॉर्मूला है। देखते हैं lead sulphate no, lead oxide no, lead calcium sulphate no, इनमें से कोई नहीं, या D is the right answer. तो यहाँ पे लेड सल्फेट है याद रखिएगा, लेकिन ये लेड सल्फाइड है, लेड सल्फाइड एस एल ये इस प्रकार का होता है, ठीक है।
सल्फाइड। तो इस प्रकार इसका उत्तर गलत होता है। बहुत आसानी से मिस्टेक करते हैं, एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, है ना, इसलिए मैं इसे लेकर आया। तो लेड सल्फेट नहीं है, लेड सल्फाइड है, याद रखना। तो इस प्रकार इसका उत्तर क्या हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं होगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि पारा को किस धातु के पात्र में रखा जाता है। पारा को देखो, जो भी चीज होगा, एक वर्ड आप सुनते होंगे अमलगम, तो अमलगम वर्ड जब सुनते हैं ना, तो अमलगम में एक चीज कॉमन होगा, पारा। ठीक है, पारा जो है उसमें कॉमन होगा, पारा प्लस जो है दूसरा कोई तत्व, ये इसके बाद मिलके क्या बनाएगा, अमलगम बनाएगा। तो अमलगम से वर्ड जैसे ही बोलेंगे तो कॉमन बात क्या होगी, पारा होगी। लेकिन पारा यानी मरकरी कुछ ऐसे तत्व हैं जिनके साथ अमलगम नहीं बनाता। उन तत्वों का नाम अगर आप याद रख लेंगे तो पारा से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे आसानी से क्लियर हो जाएगा। तो क्या क्या देखिए, यहाँ पे सिल्वर के साथ अमलगम बनाता है कि नहीं, किस धातु के पात्र में रखा जाएगा, जिसके साथ रिएक्शन करेगा तो उसके साथ क्यों रखा, उसके साथ रख ही नहीं सकते हम, क्योंकि रिएक्शन करके उसे क्या करेगा, अमलगम में कन्वर्ट कर लेगा। तो सिल्वर के साथ अमलगम बनाता है, इसलिए पहला गलत उत्तर है। लेड के साथ बनाता है, ये भी गलत उत्तर है। लोहा के साथ नहीं बनाता, ठीक है, इसलिए लोहे के पात्र में आपका जो है पारा को रखा जाता है, मरकरी को रखा जाता है, ठीक है, क्योंकि लोहे के साथ रिएक्शन करके अमलगम नहीं बनाता। जिंक के साथ क्या है, आपका अमलगम बनाता है। तो इस प्रकार उत्तर क्या हो जाएगा आपका, C is the right answer. अच्छा, कुछ तत्व और कौन-कौन से हैं जिसपे क्या है पारा अमलगम नहीं बनाता, तो नहीं बनाने वाला है ना, अमलगम, अमलगम नहीं बनाने वाले वाले तत्व क्या-क्या है, इसका नाम जरूर आप लिख लें, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है कभी ना कभी। तो पहला तो आपने यहाँ पे लोहा लिख ही लिया है, तो लोहा को दोबारा लिखने की जरूरत नहीं है। तो बचे हुए क्या-क्या हैं, तो याद रख लेना, बचे हुए चीजें हैं, निकल के साथ भी अमलगम नहीं बनाता, इवन कोबाल्ट के साथ भी अमलगम नहीं बनाता। तो निकल हो गया, कोबाल्ट हो गया, आयरन हो गया। इसके अलावा देखते हैं हमारे पास प्लेटिनम के साथ भी क्या है, अमलगम नहीं बनाता, और टंगस्टन के साथ भी अमलगम नहीं बनाता। ठीक है, तो याद रखिएगा ये पांचों तत्व का नाम जिसके साथ पारा अमलगम नहीं बनाता, निकल, कोबाल्ट, प्लेटिनम, टंगस्टन और लोहा। ठीक है, ये बात आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शुष्क बर्फ किसका ठोस रूप है? ठोस carbon dioxide को ही तो ड्राई आइस कहते हैं। ठीक है, तो ड्राई आइस क्या है, यहाँ पे अमोनिया गलत, तो carbon dioxide क्या है, ठोस carbon dioxide क्या है, ये है आपका ड्राई आइस या शुष्क बर्फ, जो कूलेंट के तौर पर, शीतलक के तौर पर यूज किया जाता है। ठीक है, तो इस प्रकार आप केमिस्ट्री के तीन लेक्चर्स में कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जरूर आपने पढ़ा, और इन प्रश्नों का मैंने स्तर भी एक अच्छा स्तर रखा था ताकि एग्जाम में आपको ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प मिल सके। मिलते हैं हम नेक्स्ट सेशन में कुछ नए सब्जेक्ट के साथ, फिजिक्स के लेक्चर्स के साथ मैं फिर हाजिर होऊंगा। Thank you so much, have a nice day.